गृट बारेंगे श्रेंट्स, हम पिछली कुछ क्लासेस से लॉजिक सर्फिट्स को डिसकस कर रहे हैं, डिजिटल एलेक्ट्रोनिक्स, मौर्डर्न एलेक्ट्रोनिक्स का में बेसिज है, डे बाइ डे हम अनलोग एलेक्ट्रोनिक्स से डिजिटल एलेक्ट्रोनिक्स की तरफ म मैंने आपको बताया कि digital electronics में जहां सबसेफ important aspect जिसे basic circuit block कहेंगे, वो हमारे gates है. मैंने पिछले classes के अंदर and gate, or gate, not gate को discuss किया था, then, nor, nand, xor, in gates के symbol क्या है, इनकी क्या operation है, किस तरह के इनकी दुर्टे बिलाती है. अभी तक हमने जो discussion किया, उसमें black box principles पे चले, हमने input और हमें क्या output चीए, पता अंदर circuit क्या है, वास्तव में हमें नहीं पता, हम इसे black box principle कहते हैं, कि हमने input दे दिया, output हमारा desire में अंदर क्या circuit है, इसके बारे में हम in general discussing करते हैं, जब इसको application part पर जाते हैं, हम उसको एक symbol से represent करें, but practically, जब हमें और gate को बनाना होगा, end gate को बनाना होगा, जब नौर gate को बनाना होगा, तो इस operation को कैसे अचीव करेंगे, तो मैंने आपको बताया था कि basically gates, कुछ logics based होते हैं, जो हमां ultimately fundamental electronics से लेते हैं, say diode-diode logics, means diode भी वहां पे यूँस किये जा रहे हैं, PN junctions यूस क किया रहता है, और somehow TTL logic भी होता है, transistor, transistor logic, means cable transistors को हम यूज करते हैं, नहीं हम पर आज कुछ fundamental gates है कि हम बहुत detailed के analysis पेसले ही जाएंगे कि हमारे slavus का restriction है, हम यहां पर fundamental जो तीन gate, end gate, end gate, और gate, इनके मैंने कुछ logical circuits रताया है, और qualitative ले आपको बताने को कोशिश कर रहा है, क किस तरह से यह जो circuit है, वो अपने आप में नौट gate के equivalent है, या end gate के equivalent है, या और gate के equivalent है, हम सबसे पहले, मैंने अपके सामने एक circuit बनाया है, यहां पर आप देखें, एक मैंने common emitter transistor काम में लिया है, जैसा आप जानते हैं, transistor में तीन रीजन होते हैं, हमारा पेला reason, cut-off reason, active reason, and saturation reason, तो हम transistor यहां पर इस तरह का चूज करना चाहते हैं, कि जब हम input देखें, हम इस input 0 और 1 ही देना है, तो हमारा जब input 0 हो, तो यह cut-off reason में हो, और जैसे हमारा input 1 हो जाए, यानि हायर voltage हो जाए, say 5V हो जाए, तो यह automatically saturation reason में में मूव करें, यानि हम इस तरह के transistor को यहां select क करते हैं, जिसका active reason बहुत छोटा हो, जिस active reason हम वहां easily cross कर चके हैं, मैंने आगे ही classes में जब transistor है, तो आपको बता हूँगा कि switching time इस तरह से हो बहुत negligible हो, यानि active से सीजा saturation reason में आ जाए, तो हमने इस तरह के parameter हमने design किया है, यह कि एक common emitted configuration का transistor है, जिसमें अगर हम यह 0 volt करेंगे, तो यह cut off reason में होगा, और जब high voltage से one means five volt or whatever जो हमारे desired होगा, तो उस condition में सीजा saturation reason में move कर जाएगा, हम पहले previous topics में, हम को as a emitter follower इसको workout कर चुके हैं, तो इनके अंदर किस तरह से transistor की working है, उसको उन notes में देखते हैं, तो देखिए, जब हम इसको 0 रखेंगे, तो उस समय कट off reason में होगा, और कट off reason में होगा, तो यह 5 volt से हमें पूरी 5 volt हमें output में available होगी, यानि एक inverter की तरह वर्क कर रहा है, हमारा input low है, तो output high मिल रहा है, तो यह प्रतिलोमिया inverter, जो की basically not gate की property इस पर वर्क करेगा, जब तक यहां पर input low है, तो पूरी voltage drop यहां पर इस रीजन में voltage drop नहीं होगी और पूरी output यहां पर मिलेगा, इस तरह से input zero पर हमें output one मिलेगा, जैसे हम इसे one करेंगे, हम इसे high करेंगे, तो हम voltage बाइसी से work out करेंगे, तो हम देखेंगे कि यह voltage balance हो गया और यहां पर हमें कोई voltage available नहीं है, यह बहुत negligible voltage available है, तो इसलिए जैसे input को हमने high किया, तो output low हो गया, तो हम कह सकते हैं यह transistor अपने आपने एक inverter का work करेगा, नौट गेट का work करेगा, common emitter configuration की characteristics है, हाँ, यहां पर क्या values लेंगे, यह सारे parameter हम calculation से work out कर लेते हैं, हमारे examination scope में जस्ट हम से नौट गेट का transistor law दी पूर सकते हैं, तो यह हमें circuit required ह वहाँ पर भी working कभी नहीं कुछी जाती है, कि इस यह, this is more than sufficient, now मैं next आता हूं, and gate के, मैंने here and gate वही तू इंपूर का लिया है, और यह DDL logic की दिया है, DDL logic की अंदर के वल बने डायोड से उसकी आप देखिए, यहां पर एस डायोड है, दोसा डायोड है, यहां में एको input द 0 होगा है, जो हमारी 1st entry है, तो जब यह दामा 0 होगे, तो आप धेंक से देखिए कि डायोड D1 और D2 जोनो ही forward bias होगा, जब जोनो forward bias है, तो सादा current D1 से A होते वे ground हो जाएगा, यह D2 B होते वे ground हो जाएगा, और हमें output में कितना मिलेगा, 0, यानि हमारी end gate की जो 1st entry है, 0, तो 0, 0 हो यहां fulfill हो रही है, यहां पर कोई output available नहीं, second को हम को आलेक्टिटिव में देखें, से, इसको मैंने 1 करते हैं, इसको 0 रखा, तो जैसे इसको 1 means high voltage रखेंगे, तो D1 के तौनों side 5V voltage है, तो यह non conducting stage मैं जाएगा, means equal voltage है, current slow नहीं करेगा, but अभी भी D2 forward bias है, इसकी सा सारा करन B2 से B और B से ground हो जाएगा, और हमें अभी भी 0 मिलेगा, इस सारे से end gate की second entry, 1, 0, 0 हो में ऐसे समझ सकते हैं, तीसरी entry आती है, जब मान देखेंगे, इसको मैंने 0 रखा और इसको 1 किया, तो naturally, इससे में B2 non-connected stage मैं जाएगा, सारा करन B1 A उते वे ground हो जाएगा, य और finally, जब हम यह दौनों को 1 कर देते हैं, तो इसका मतलब यहां पर भी 5V और यहां मी 5V, तो किसी circuit में बोद साइट सेम वोल्टेज है, या पोटेंशल डिफरेंट 0 तो कोई current थ्रू नहीं करेगा, या थ्रू A कोई current नहीं जाएगा, थ्रू B भी कोई current नहीं जाएगा, यह सारा वोल्टेज हमें आउट पूट पर मिलेगा, या यह समय हमें आउट पूट पर वोल्टेज मिलेगी, that is 5V या हाई, तो यह तीस, फोर्थ जो लास एंट यह 111 को रिप्रेजेंट करता है, तो इस तरह से यह end rate का equivalent DDL circuit है, उने को DDL circuit भी बना सकता है, लेकिन हमारे हम यह ही रेस्टेक्ट करेंगे, कि हमारा DDL circuit क्या है, और मैंने आपको इसकी working explain करीए, मैं वापिस repeat कर रहा हूँ, examination के अंदर, in general, इसका यह circuit diagram आता और कुछ नहीं आएगा, नेक्स आता, ORGIT, आपको ध्यान है, whenever either any input is present, or both input is present, output must be there, तो आप यहां देगे, यह लगबद म यहां पर 0V, यहां पर 0V, तो यहां पर कुछ कोई वोल्टे से अपना ही नहीं करें, तो output में कोई current flow नहीं करेंगा, output 0 में देगा, अब माल देगे, मैंने इसको high कर दिया, high means 5V कर दिया, तो आप देगे, जो diode deeper than forward wise होगा, current flow करेंगा, और output हपे हमें वही input जितना available होगा, यानि input high है तो output भी high होगा, इस तरह से और 8K में second entry को invest होगा, इसको मैं 0 कर देता हूँ, और इसको one कर देता हूँ, तो आप देखी, similar होगा, यानि D1 से कोई current flow नहीं करेगा, पर इस D2 से current flow करेगा, और output नहीं देगा, यानि third entry यहां पर verify कर सकते हैं, most important fourth entry को समझें, जब अपन में D1 भी अप्लाई किया और V2 भी अप्लाई किया, यानि इस वर D1 भी conducting stage में होगा, और D2 भी conducting stage में होगा, इस भी output पे D1 और D2 दोनों के कारण output होगा, तो यहां निस अंडेस्टुट नहीं करें कि हम ज्यादा तर 5V लेते हैं, 5V यहां दिया, 5 यहां दिया, तो देखें, दौनों parallel हैं, parallel में voltage अगर यह 5 और यह 5 है, तो इनके parallel यहां जो output voltage आएगी, 5 ही आएगी, यानि अगर input में 1 पे 1 लगाया, 2 पे 1 ही है, तो output भी ही होगा, दौनों का sum नहीं होगा, इस तरह सम इस all-way की working को इंडेस्टुट कर सकते हैं, कि मैंने अभी 3 circuits बताएं ह जहां पर examination में पूछा जा सकता है, मैं आगी के जो logic circuits हैं, nor gate, 9 gate, इनको आपको notes में provide कर दूँगा, क्योंकि हमें के वल circuit को धान में रखना है, और detail में इनकी working की requirement हमें नहीं है, कहीं न कहीं बात को समझ लें, कि हमारे अभी तक के topic में, जो चारों parameter important आते हैं, वो किसी gate का symbol, उसका operation, और उसके रुप्टेव, और उसके रवाद लास्ट आता है DDL या DTL logic, इसके अलावा और कोई question यहां तक नहीं बनता है, जहां पर हम NAND gate को एक universal gate की बात करते हैं, इन जनरल इतने से topic में, जो मेरी आज ये class है, 4th class in 4th classes के अंदर अगर आपने जो कुछ किया है अगर आप examination में आराम से 5-6 number का question attempt कर पाएंगे, यह एक ऐसा topic है जो minimum time में maximum output देता है, और यही सबसे बड़ी खासियत है, अब मैं next class के अंदर सीधे boolean expressions पर हुआँगा, जो कि हमारे syllabus का ही part है कि boolean algebra क्या है, आप maths में से शायद धर ये में पढ़ें या नहीं पढ़ें, लेकिन हम यहाँ पर boolean algebra को discuss करेंगे कुछ fundamental उनकी theorems और उनको कैसे problem solve करते हैं, thank you.